नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम है पीएस क्लासेस में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक सूचना लेकर पीएस क्लासेस प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों बिग ब्रेकिंग न्यूज सुबह सुबह निकल करके आ रही है, जिसे लेकर के सबसे पहले आपका अपना पीएस क्लासेस प्रेजेंट हो रहा है। यूपी tgt pgt शिक्षक भर्ती पर बड़ी अपडेट है। नया शिक्षा आयोग, आज पूरी स्थिति आपको स्पष्ट हो जाएगी कि नया शिक्षा आयोग सब कुछ बता दिया है। पूरा हम यहां पर बात करने वाले हैं और आपको जो है समाचार पत्रों के माध्यम से दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप सभी लाइक नहीं करते हैं, शेयर नहीं करते हैं, तो प्लीज लाइक शेयर किया करिए और साथ ही साथ जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप जानते हैं हम सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सुबह सुबह जो है पूरा जो है पोस्टमार्टम करने वाले हैं कि आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो है उस पर समाचार पत्रों की क्या गतिविधियां हैं और नया शिक्षा सेवा चयन आयोग सब कुछ बता दिया है कि क्या नया शिक्षा सेवा चयन आयोग कब जो है उसमें अध्यक्ष आएंगे, कब सदस्य आएंगे और बात करें तो कब तक आपकी यूपी tgt pgt की परीक्षा हो सकती है। तो दोस्तों यूपी tgt pgt शिक्षक भर्ती का मामला अगर हम बात करें तो लगभग जो है दो सालों से लगातार जो है मुद्दा उठा हुआ है और लगातार समाचार पत्रों के माध्यम से आपको दिन प्रतिदिन जो है खबरें मिल रही हैं। लेकिन ऐसे में दोस्तों स्पष्ट नहीं हो पा रहा था कि वास्तव में नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो है वो कब तक बन करके तैयार होगा। इधर देखा जाए तो दो हज़ार तेईस भी अब समाप्त होने वाला है और लगातार जो है समाचार पत्रों के माध्यम से आप सभी को आ, संतुष्ट करने के लिए सरकार की तरफ से प्रोपागेंडा दिया जा रहा था और उसमें बताया भी जा रहा था कि बहुत जल्द जो है आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो है अस्तित्व में आने वाला है और आते ही यूपी टेट और UP TGT PGT assistant professor सभी भर्तियां जो है करा दी जाएंगी। लेकिन दोस्तों आज जो है पूरा हकीकत आपको मालूम हो जाएगा कि वास्तव में क्या हो रहा है। सबसे पहले कुछ आप देख लीजिए, आयोग का दायित्व उठाने को चयन बोर्ड का भवन तैयार, ये भी आपने सुना था। इसके साथ नए चयन आयोग की भर्ती में ऑनलाइन परीक्षा का विकल्प बहुत जल्द आपको देखने को मिला था लगभग एक दो दिन पहले, इसको भी आपने देखा था। और साथ ही साथ दोस्तों आप सभी ने देखा था कि तेरह लाख से अधिक अभ्यर्थियों को साल भर से परीक्षा का इंतजार है, लेकिन धरना प्रदर्शन होता है तो तेरह लाख में से अगर कहा जाए तो तेरह के करीब भी नहीं पहुंचने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों हम बात करेंगे कि लोकसभा चुनाव से पहले रिक्त पद भरने की तैयारी, पंद्रह दिन में विभागों से रिक्तियों का प्रस्ताव भेजने को निर्देश दिया गया था, ये भी आपने सुना था। और इसी के साथ दोस्तों शिक्षा सेवा चयन आयोग में कई नए पद सृजित होंगे, इसके लिए भी आपने हाल ही में जो है समाचार पत्रों के माध्यम से सुना था। अब दोस्तों आपको पूरा कंक्लूजन हम बता देना चाहते हैं। अभी भी अगर आप भ्रम में हैं तो ध्यान दीजिएगा कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो है अस्तित्व में आने वाला जल्द नहीं है। अगर कहा जाए तो लोकसभा चुनाव के बाद भी इसका अस्तित्व आने में बड़ी अभी समस्या हो सकती है। और इस समस्या का एक ही निदान है कि जो 12 दिसंबर को पत्थर गिरजाघर पर जो आंदोलन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है, अगर उसमें तेरह लाख अभ्यर्थी शामिल नहीं होते हैं तो आप समझ जाइए कि यूपी tgt pgt शिक्षक भर्ती की कोरी कल्पना कर रहे हैं और नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनने की कोरी कल्पना कर रहे हैं, क्योंकि ना तो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनेगा, ना तो यूपी tgt pgt या यूपी टेट की बात करें या असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की बात करें होने वाली है। तो ऐसे में दोस्तों इस वीडियो को सभी भाई बहनों तक आप लोग शेयर कर दीजिएगा ताकि आप सभी जानते रहें कि हकीकत क्या है। जो फरवरी एंड में या मार्च के फर्स्ट में जो ये सूचनाएं मिल रही थी, ये इसलिए आपको मिल रही थी कि अगर 10 तारीख तक जो है या दिसंबर में अगर बात करें आपका जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग है सब कुछ अस्तित्व में आ जाता तो परीक्षा हो सकती थी, लेकिन आप बिना प्रेशर बनाए कुछ भी नहीं कर पाएंगे और आपके पास जो है यही दिसंबर का महीना है, इसके बाद जो है कुछ होने वाला नहीं है। अगर आप सभी चाहते हैं कि शिक्षा सेवा चयन आयोग जल्द अस्तित्व में आए, यूपी में भी भर्तियों का सिलसिला शुरू हो, तो आप सभी 12 दिसंबर को अवश्य पहुंचे, नहीं तो 13 लाख फार्म भर करके शांतिपूर्वक बैठे रहिए और आपके कई वर्ष निकल जाएंगे, जिस तरीके से 2023 भी अब निकलने जा रहा है। दोस्तों इस वीडियो को जनहित में इसलिए बनाया गया ताकि आप सभी सावधान रहें। दोस्तों अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.